तीन महीने बाद जैक को मिला चेयरमैन अनिल महतो अध्यक्ष और डॉक्टर विनोद सिंह उपाध्यक्ष होंगे। शिक्षा मंत्री ने की नाम की घोषणा। तीन महीने के मंथन के बाद अब झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के नाम की घोषणा की गई है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने शुक्रवार देर शाम इसकी जानकारी दी। रांची यूनिवर्सिटी के परीक्षा नियंत्रक और विनोद बिहारी महतो कोयलांचल यूनिवर्सिटी के प्रोवीसी रहे अनिल महतो अध्यक्ष होंगे, जबकि केसी कॉलेज बेडो के professor in charge doctor Vinod Singh उपाध्यक्ष होंगे। अब शिक्षा मंत्री की अनुशंसा पर सीएम की मंजूरी मिलते ही अधिसूचना जारी कर दी जाएगी। संभवतः सोमवार तक अधिसूचना जारी होने की संभावना है। नियुक्ति के बाद मैट्रिक इंटर की परीक्षाएं समय पर या सुचारू हो पाएगी। चौदह सितंबर से दोनों पद रिक्त था। एनएचएम निदेशक ने सदर अस्पताल की तैयारियों का लिया जायजा, हर वार्ड का किया निरीक्षण, पीएसए प्लांट को पंद्रह दिन के भीतर शुरू करने का दिया निर्देश। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन की आहट के बीच हेल्थ डिपार्टमेंट स्वास्थ्य सुविधाओं को दुरुस्त करने में जुट गया। कल जहां रिम्स के डायरेक्टर ने कोविड वार्ड की स्थिति का जायजा लिया, आज नेशनल हेल्थ मिशन के अभियान निदेशक रमेश घोलपा ने सदर अस्पताल में तैयारियों का जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने अस्पताल के नए भवन में बने बेड बीस बेड के आइसोलेशन वार्ड का निरीक्षण किया। उन्होंने पीएसए प्लांट को पंद्रह दिन के भीतर शुरू करने का आदेश दिया। ऑक्सीजन प्लांट का काम कर रही एजेंसी को 26 दिसंबर तक काम पूरा करने का दिया आदेश। गिरिडीह में संदिग्ध हालत में मिली गर्भवती महिला की लाश, माता पिता ने लगाया हत्या का आरोप। जंगरीडीह गांव में बिस्तर पर पड़ा था बेटी का शव। गिरिडीह के नवाडीह में एक गर्भवती महिला की लाश घर से बरामद की गई। घटना जंगरीडीह गांव की है। महिला का नाम ममता देवी बताया जा रहा है। शुक्रवार की रात्रि उसका शव संदिग्ध हालत में मिला। घटना की सूचना मिलने के बाद मायके वाले पहुंचे। बेटी की लाश देखकर वह हतप्रभा हो गए। मायके वालों ने ससुराल पक्ष पर दहेज के लिए हत्या का आरोप लगाते हुए केस दर्ज कराया है। मरने वाली महिला की उम्र करीब 26 वर्ष थी। करीब 10 वर्ष पहले उसका विवाह भोला वर्मा नाम के युवक के साथ हुआ था। जानकारी मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने अपनी जांच प्रारंभ कर दी। महिला के मायके वालों ने बताया कि ममता देवी के सास ने फोन कर सूचना दी कि आपकी बेटी ने जहर खा लिया है, उसे इलाज के लिए गिरिडीह अथवा बेंगाबाद स्थित अस्पताल लेकर जा रहे हैं। यह सुनकर परिवार के लोग बेटी की ससुराल जंगरीडीह गांव पहुंचे। लड़की के पिता जमुआ थाना क्षेत्र के बाटी निवासी बिहारी महतो ने दावा किया कि बेटी को इलाज के लिए नहीं कहीं और ले जाया जा गया था। उन्होंने बेटी की मृत अवस्था में घर के बिस्तर पर पड़ा हुआ पाया।
जेल की बाध्यता को हटाए सरकार, झारखंड आंदोलनकारी की चेतावनी, जब तक समान पहचान और समान पेंशन नहीं मिल जाता चैन से रहने नहीं देंगे। झारखंड आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा ने शनिवार को मोरहाबादी में प्रदर्शन किया। इस दौरान हर जिले से आंदोलनकारी मोरहाबादी मैदान पहुंचे। इसमें बड़ी संख्या में महिला पुरुष शामिल था। इनका सीएम आवास घेराव का कार्यक्रम था, लेकिन इन्हें पुलिस मोरहाबादी मैदान में ही रोक दी। आंदोलन में शामिल झारखंड आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा के वित्त अध्यक्ष अजम अहमद ने दैनिक भास्कर को बताया कि जब यहाँ आतंकवादियों और अपराधियों को पच्चीस लाख दिया जा रहा है तो आंदोलनकारियों को तीन हजार किस तरह दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि एक गैर जिम्मेदाराना पेंशन है, इसे हटाया जाए। उन्होंने कहा कि जब तक समान पहचान और समान पेंशन नहीं मिल जाता सरकार को चैन से रहने नहीं देंगे। उन्होंने कहा कि झारखंड आंदोलनकारियों को मान सम्मान और पेंशन मिलना चाहिए। दो घंटे के प्रदर्शन के बाद झारखंड आंदोलनकारी डीसी छवि रंजन को ज्ञापन सौंप कर लौट गए। इस दौरान आंदोलनकारी पारंपरिक हथियार के साथ जय झारखंड, हमारी मांगे पूरी करो, झारखंड आंदोलनकारियों का मान सम्मान देना होगा आदि नारे लगा रहे थे। पलामू के श्री राम मंदिर में चांदी के बारह मुकुट चोरी, 48 घंटे में दूसरी बार आस्था के केंद्र को बनाया गया निशाना, चार लोग हिरासत में। झारखंड के पलामू जिले में चोरों का मनोबल बढ़ता हुआ है। 48 घंटे के अंदर दूसरी बार मंदिर में चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया। मेदिनीनगर शहर थाना क्षेत्र के नावाटोली में स्थित ललित श्री राम मंदिर से चांदी के बारह मुकुट चोरी कर लिए गए। इनके अलावा दान पेटी को क्षतिग्रस्त कर पैसे की निकासी कर ली गई। चोरों ने दान पात्र का ताला तोड़ने के लिए भगवान शंकर के त्रिशूल का इस्तेमाल किया। पुलिस ने इस मामले में पूछताछ के लिए चार लोगों को हिरासत में लिया है। चोरी की इस घटना को शुक्रवार की देर रात अंजाम दिया गया। हर दिन की तरह मंदिर के पुजारी मंदिर में ताला बंद कर अपने घर चले गए थे। अपराधी दीवार लांघकर परिसर में प्रवेश कर गए। इसके बाद भगवान शंकर के त्रिशूल को उसके स्थान से उठाकर दानपेटी को ताला तोड़ दिया। इस घटना में त्रिशूल को क्षतिग्रस्त हो गया है। इसके बाद मंदिर में रखी अलग अलग प्रतिमाओं पर लगाए गए चांदी के मुकुट निकाल लिए गए। मंदिर में लगा पीतल का एक झाला भी गायब है। शनिवार की सुबह जब पुजारी और श्रद्धालु मंदिर में पूजा करने पहुंचे तो उन्हें इनकी जानकारी मिली। इसके बाद मामले की जानकारी पुलिस को दी गई। पुलिस नक्सली मुठभेड़ से दहला जंगल भाकपा माओवादियों के गढ़ में घिर गया रविंद्र गंझू दास्ता। झारखंड के गुमला जिले में भाकपा माओवादियों के गढ़ बल्लत से जुड़वानी केरा कोना जंगल में रविंद्र गंझू के दस्ते के साथ पुलिस की आज शनिवार को मुठभेड़ हो गई। दोनों तरफ से एक घंटा तक रुक रुक कर फायरिंग हुई। गोली चलने की आवाज आसपास के गांवों के ग्रामीणों ने सुनी। सूत्रों के अनुसार मुठभेड़ के दौरान पाँच से छह बड़े धमाके की आवाज़ सुनी गई व रुक रुक कर गोलियों की आवाज़ लगभग एक घंटा तक आता रहा। हालांकि इस मुठभेड़ में दोनों पक्षों में से किसी से हताहत की सूचना अब तक नहीं मिल सकी। बताया जा रहा है कि जैप एवं जागुआर पुलिस बल तीन दिन पूर्व से ही अभियान एसपी के नेतृत्व में गुमला जिले में बनलता इलाके में माओवादियों के खिलाफ अभियान चला रहा था। इसी क्रम में शनिवार को जुड़वानी केराकोना जंगल में माओवादियों के साथ मुठभेड़ हुई है। इस अभियान में एसडीपीओ, इंस्पेक्टर, थाना प्रभारी, एसआई सहित अन्य जवान शामिल है। सूत्रों के अनुसार एक घंटा चली मुठभेड़ में किसी के हताहत की सूचना अब तक नहीं मिली, परंतु पुलिस माओवादियों पर भारी पड़ रही है। जयपाल सिंह मुंडा के बाद झारखंड आंदोलन को गति देने वाले इन नए हीरो को कितना जानते हैं आप? झारखंड अलग राज्य के लिए आंदोलन के अगुवा थे। आज 11 दिसंबर को उनकी पुण्यतिथि है। जयपाल सिंह मुंडा के बाद उन्होंने झारखंड आंदोलन का नेतृत्व कर इसे गति प्रदान किया था। झारखंड अलग राज्य के लिए संघर्ष करने वाले गांधीवादी नेताओं में होरो साहब का नाम शुमार है। ए नई होरो का जन्म 31 मार्च 1925 को झारखंड के खूंटी जिले के कोर्रा प्रखंड के गोविंदपुर में हुआ था। उनकी प्रारंभिक शिक्षा मुरहू में हुई थी। इसके बाद संत कोलंबस कॉलेज हजारीबाग से स्नातक तथा छोटा नागपुर लॉ कॉलेज लॉ की पढ़ाई की थी। इसके बाद हाई स्कूल रांची में बतौर शिक्षक सेवा दी थी। झारखंड पार्टी के अध्यक्ष जयपाल सिंह मुंडा उन्नीस सौ बासठ में कांग्रेस में शामिल हो गए थे तथा झारखंड पार्टी का कांग्रेस में विलय की घोषणा कर दी गई थी। ए नई हीरो ने झारखंड पार्टी का कांग्रेस में विलय पर पुरजोर विरोध किया था। इसके बाद उन्होंने पार्टी की कमान संभाली थी तथा झारखंड आंदोलन को आगे बढ़ाया था। ए नई हीरो सबसे पहले उन्नीस सौ सड़सठ में कोलेबिरा विधानसभा से चुनाव लड़कर विधायक बने। उन्नीस सौ अड़सठ में तत्कालीन बिहार सरकार में योजना एवं जनसंपर्क मंत्री तथा उन्नीस सौ उनहत्तर में शिक्षा मंत्री बने। इस दौरान उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में कई काम किए थे। खूंटी लोकसभा में दो बार सांसद रहे। इसके अलावा तोरपा विधानसभा में 1977 से 2000 तक लगातार विधायक चुने जाते थे। गुमनामी में जी रही 1971 की भारत पाक लड़ाई में शहीद सैनिकों के परिवारों की क्या है पीड़ा? 1971 की भारत पाक लड़ाई में देश की रक्षा में शहीद होने वाले कई जवान सैनिकों के परिवार आज गुमनामी में जी रहे हैं। झारखंड के खूंटी जिले के रनिया प्रखंड के कोयनारा गांव के रहने वाले रेजना गुड़िया भी 1971 की लड़ाई में शहीद हुए थे। वे बिहार रेजिमेंट में थे। 11 दिसंबर 1971 को पाक सैनिकों के खिलाफ लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हो गए। वे ऑपरेशन लिली का हिस्सा थे। उनके भाई रोयान गुड़िया बताते हैं कि उन्हें अगरतला में वहीं पर दफनाया गया जहां परमवीर चक्र विजेता अल्बर्ट एक्का को दफनाया गया था। यहीं पर तोरपा प्रखंड के झटनी टोली के रहने वाले प्रभुदान धान को भी दफनाया गया था। वह भी 1971 की लड़ाई में शहीद हुए थे।